Hello dear students, class 9 science के chapter 7 motion का ये लेक्चर नंबर 13 है और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि velocity time graph का जो स्लोप होता है वो हमें क्या दिखाता है, क्या बताता है, क्या रिप्रेजेंट करता है। तो जो स्लोप होता है velocity time graph का, उससे हम एक्सेलरेशन फाइंड आउट कर सकते हैं। एक्सेलरेशन के बारे में वो ग्राफ बताता है, ठीक। और इसके बाद में एक और चीज़ हम डिस्कस करेंगे, जो यूनिफॉर्म वेलोसिटी का जो ग्राफ होता है, जो स्ट्रेट लाइन लीनियर ग्राफ होता है, उसमें से हम डिस्टेंस को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ये भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियो में भी हमने वो चीज़ डिस्कस किया था, लेकिन वहाँ पर जो ग्राफ था वो थोड़ा अलग था और आज का जो ग्राफ रहेगा वो अलग रहेगा। तो इस वीडियो में आप मेरे साथ एंड तक बने रहिए ताकि आप डिटेल में हर चीज़ समझ सकें। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, the slope of the velocity time graph represents acceleration of the body. किसी भी velocity time graph का जो स्लोप होता है ये हमें क्या रिप्रेजेंट करता है, एक्सेलरेशन रिप्रेजेंट करता है उस बॉडी का। कैसे फाइंड आउट करते हैं, देखो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, change in velocity upon time taken. तो अगर आप इस स्लोप को देखोगे तो इस स्लोप में वेलोसिटी लगातार चेंज होता जा रहा है। देखिए, जब समय यहाँ था तो वेलोसिटी इस पॉइंट पे था, ठीक है, और उसके बाद में वेलोसिटी बढ़ गया यहाँ पर इस टाइम पे, फिर यहाँ पर इस टाइम पे, ठीक है। तो इस तरीके से जो वेलोसिटी है वो बार-बार चेंज हो रहा है और हमें पता है कि rate of change of velocity या change in velocity upon time taken को हम एक्सेलरेशन बोलते हैं। अब यहाँ पर चेंज इन वेलोसिटी क्या चीज़ है, देखो इतने दूर का वेलोसिटी हमें फाइंड आउट करना है कि कितना चेंज हो रहा है। तो इतने दूर में वेलोसिटी कितना है, ये वाला पार्ट वेलोसिटी बताएगा। अब इसके पैरेलल अगर आप देखोगे, इस लाइन को अगर हम यहाँ से यहाँ तक एक्सटेंड कर दें, ठीक है, इन दोनों को एक्सटेंड करते हैं। देखिए ये वाला पार्ट को यहाँ तक एक्सटेंड कर दो और नीचे टाइम वाला पार्ट को यहाँ तक एक्सटेंड कर दो। तो एक्सटेंड करने पर आपको ये वाला जो पार्ट है वो इसके इक्वल आएगा, ठीक है। और उसके इक्वल आ रहा है का मतलब क्या है, वो वेलोसिटी बता रहा है। तो कितना चेंज हो रहा है वेलोसिटी वो आपको पता चलेगा ये वाले पार्ट से, इस पार्ट से, सॉरी, वो आपको इस पार्ट से पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये पार्ट है हमारा ईडी, तो ऊपर लिख लिया आपने velocity ED, change in velocity divided by time taken. अब यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना है वो नीचे से पता चल जाएगा आपको, वो अपन T two minus T one करके निकाल सकते हैं, ठीक है। तो वो टाइम है आपका, नीचे देख लेंगे बीसी, बीसी लिखा हुआ है। अब इस बीसी के अकॉर्डिंग हम ऊपर चलेंगे, ये इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड कर देंगे, वो एडी हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि हमें एक्सेलरेशन, हमें जो एक्सेलरेशन चाहिए या चेंज इन वेलोसिटी चाहिए तो यहाँ से यहाँ तक का चाहिए, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस लाइन को आगे एक्सटेंड कर लेंगे, तो वो मिल गया अपने को एडी जो कि है टाइम टेकन, ठीक है। तो एक्सेलरेशन का यहाँ पर फॉर्मूला क्या बन गया, ईडी अपॉन एडी। तो ईडी का वैल्यू आपको पुट करना है और एडी का वैल्यू पुट करना है और एक्सेलरेशन आप ग्राफ से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक। अब इस velocity time graph के ग्राफ से, इस पर्टिकुलर इस ग्राफ से आप टाइम, अ, डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ये हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है the area enclosed by the velocity time graph and the time axis gives the distance travelled by the body. यानी कि ये वाला जो एरिया है, नीचे का जो एरिया है, ये हमें डिस्टेंस बताता है किसी भी बॉडी का। अब अगर यहाँ से यहाँ तक का कोई वेलोसिटी है, हमने लिया है कि चेंज इन वेलोसिटी यहाँ से यहाँ तक का है, तो पर्टिकुलर हमें क्या पता करना है, डिस्टेंस पता करना है। तो डिस्टेंस केवल यहाँ तक का नहीं होगा, डिस्टेंस ट्रैवल तो पूरा ये वाला पार्ट होगा। ठीक है, एक बार मैं क्लियरली आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। देखिए डिस्टेंस ट्रैवल ये वाला पार्ट होगा, ये जो मैं शेड कर रहा हूँ, ठीक, ये शेड किया वो पूरा पार्ट नहीं रहेगा, यहाँ से यहाँ तक का ये वाला पार्ट। ठीक है, अब इस पार्ट को क्यों, ये वाला पार्ट क्यों रहेगा, क्योंकि हमने वेलोसिटी केवल इतना ही लिया हुआ है। ठीक है, और टाइम कितने टाइम में वो उतने वेलोसिटी कवर किया है, तो ये वाला जो पार्ट होगा यही डिस्टेंस ट्रेवल हो जाएगा। अब इस डिस्टेंस ट्रेवल को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए यहाँ पर इसको अभी हमने एक्सटेंड किया था पिछले प्रीवियस स्लाइड में आपने देखा, तो यहाँ एक राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है और उसके नीचे एक रेक्टेंगल बन रहा है। ठीक है, तो क्या करेंगे हम दोनों के एरिया को ऐड कर देंगे, क्योंकि यही एरिया हमें क्या बताएगा, डिस्टेंस ट्रेवल्ड बता देगा। तो देखिए यहाँ लिखा है distance travelled is equals to area of A B C D E. देखिए ए बी सी डी और ई। ठीक है, तो ये एक पेंटागन बन रहा है। अभी पेंटागन में यहाँ पर आप क्या करोगे, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दोगे, एक तो ट्राइंगल और एक रेक्टेंगल में। तो यहाँ पर देखिए is equals to area of triangle A D E, ये वाले ट्राइंगल का area plus area of rectangle A B C D, देखिए ये वाले रेक्टेंगल का एरिया, इन दोनों को जब हम ऐड कर देंगे तो इस बॉडी ने कितना डिस्टेंस कवर किया पर्टिकुलर यहाँ से यहाँ तक का, वो हमें पता चल जाएगा। तो देखिए एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला होता है half into base into height, तो वन बाई टू लिख लिया हमने। अब यहाँ पर आप देखो इस वाले ट्राइंगल में बेस तो है ए डी, ठीक है, तो यहाँ पर आ गया ए डी, और हाइट है यहाँ पर ई डी, तो यहाँ पर आ गया डी ई या फिर ई डी, आप कुछ भी लिख सकते हो, डी ई भी लिख सकते हो, ई डी भी लिख सकते हो, वैल्यू तो सेम रहेगा। प्लस एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। अब यहाँ पर आ गया ए बी इंटू बी सी। तो जब इन वैल्यूज को आप पुट करोगे तो आपको इस पर्टिकुलर इस एरिया का, आ, आपको ये पता चल जाएगा कि यहाँ पर डिस्टेंस कितना है, इसका पूरा एरिया का वैल्यू मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से velocity time graph का यूज करके हम किसी भी ग्राफ का, कैसे भी ग्राफ हो, चा-, चाहे वो लीनियर ग्राफ हो इस तरह का, या फिर प्रीवियस, अ, वीडियो में हमने जो देखा था इस तरह का जो ग्राफ बन रहा था, उसका भी हम, अ, एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं और इस एरिया से हमें डिस्टेंस ट्रैवल पता चल जाता है। ठीक है, तो इस वीडियो में केवल इतना ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का पोर्शन देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।